आज के इस वीडियो में बात करेंगे एक नई वेकेंसी के बारे में ये नई वेकेंसी आती है जल निगम में और इसके लिए आपको वेतन मिलता है लगबक 40,000 रुपय प्रतिमंत का वीडियो सुरू करें उससे पहले हम आपको बता दें कि ये वेकेंसी आती है मद्द परदेश से और केवल मद्द परदेश के कंडिडेट ही इसका आवेदन कर पाएंगे तो अगर आप मद्द परदेश से नहीं है तो इस वीडियो को लाइक करिए तता कमेंट बाक्स में अपने इस्टेट का नाम हमें कमेंट करके बताईए ताकि आपके इस्टेट से जब भी कोई वेकेंशी आए उसे हम आप तक पहुचा सकें तो चलिए जादे जनकारी के लिए आगे बढ़ते हैं तो ये बैकन्सि आती है जल निगम में मदपरदेश से और यहां पे कुल मिला के 40 पोश्ट है और यह 40 पोस्ट मैनेजर और डिप्टि मैनेजर के लिए है जिसमें से मैनेजर को 14 और डिप्टि मैनेजर को 26 पोश्ट मिलता है बात करें युकेशनल क्वालिफिकेशन की तो इसके लिए कंडिडेट को BE या फिर VTEC होना चाहिए स्टिविल में और इसके साथ साथ gate क्वालिफाई होना चाहिए जादे जनकारी के लिए आप इसका नोटिफिकेशन खुद पढ़ लेंगे नोटिफिकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जा चुका है यह वेकंसी आती है मध्यपरदेश से तता सेंटर आफ एक्जामिनेशन भी मध्यपरदेश ही होगा एज की बात करें तो कंडिडेट की एज 21 से लेके 40 वर्स होनी चाहिए यह एज काउंट की जाएगी 17-2018 यह फाराम अनलाइन तरीके से भरा जा रहा है यह भरना शुरू हुआ है 16 अगस्त 2018 को तता अंतिम डेट है 5 सितंबर 2018 बात करने अप्लिकेशन फीस के बारे में तो जनरल तथा OBC को देना है 200 रुपए एवं अधर और फिमेल कंडिडेट बिना किसी सुल्क के इसका आवेदन कर पाएंगे यह वेकेंसी केवल और केवल मध्यपरदेश के कंडिडेटों के लिए है जैसा के हम आपको पहले ही ब पढ़िए नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद आप यहां क्लिक करके इसका आवेदन भी कर पाएंगे तो इस वीडियो में इतना है आप इस वीडियो को लाइक करिए तथा आपने दोस्तों में सेर करिए फाइनली इस्टेडी और जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू